हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे, सब अपना ध्यान रखें, ठंड बहुत है। और मैं बनाने जा रही हूँ ये व्लॉग अपनी Anniversary का पार्ट टू।
देखिए फ्रेंड्स, बाहर तो कहीं जाना हो नहीं रहा है, तो चेंज कर लिया है बस मैंने। सूट तो मैंने वही गरम डाला है और स्वेटर डाल दिया है इसके ऊपर एक कार्डिगन। और बस आ जाएगा खाना, बाहर से खाना आ जाएगा, केक वेक आ जाएगा। करते हैं क्या, देखते हैं, अम, देखते हैं क्या क्या मंगाते हैं। अभी तो मुझे खुद ही नहीं पता कि क्या आएगा, क्या करना है। बस हो गया एंजॉय, ऐसे ही एंजॉय होता है अब तो बस।
रीज़न ये है ना कि ठंड बहुत होती है तो कहीं बाहर जाने का दिल तो बिल्कुल चाहता ही नहीं है, तो बस घर में ही कर लेते हैं सेलिब्रेट थोड़ा बहुत।
तो दोस्तों शाम हो गई है और बाहर तो कहीं जाना है नहीं, तो मैंने क्या सोचा है कि थोड़ा सा तैयारी हो लेते हैं। <laughs> तो सुबह तो मैंने बड़ा वही गंदा सा स्वेटर पहना हुआ था <laughs> गंदा सा स्वेटर पहना हुआ था और बस बैठी थी ऐसे ही। और थोड़ा सा मैंने कहा तैयार हो लेती हूँ, कुछ नहीं भरोसा आके कहें चलो बाहर चलते हैं घूमने, तो इसलिए थोड़ा सा मैंने चेंज कर लिया है लुक अपना, स्वेटर वेटर डाल लिया है मैंने, बाल वाल सही से कर लिए हैं, तैयार हो गई हूँ। आ, देखते हैं, और अगर बाहर नहीं जाते तो खाना मंगाना है बाहर से, क्या मंगाएंगे, केक वगैरह जो बच्चों का मन करेगा मंगा लेंगे, अपना तो इतना कुछ होता नहीं है अब। <clears throat> तो ठीक है ना, जैसे बच्चे कहेंगे वैसा कर लेंगे। फ्रेंड्स आज सबका फ़ोन आया मेरे पास, बस अन्नू का नहीं आया। <laughs> अन्नू को तो आप जानते हैं ना, मेरे वीडियो में आपने कितनी बार देखा होगा, अन्नू ने मेरे को कोई मैसेज भी नहीं किया, पता नहीं क्या बात है, क्या प्रॉब्लम है, कुछ नहीं कह सकते। देखते हैं उसका फ़ोन आएगा तो उसको बताऊंगी मैं कि भाई तुमने मुझे एक फ़ोन तक नहीं किया, मेरी Anniversary थी तो एक फ़ोन तो करना बनता ही था। तो थोड़ी सी नाराज़गी तो है, क्योंकि नाराज़गी अपनों से ही होती है, अपनी है तो उम्मीद है। अब आप हैं, आप सब मुझे सुबह मेरी बात हुई आपसे, कितने अच्छे से आपने विश किया, अच्छा लगा, आप सब मेरे फ्रेंड्स हैं। इसी तरीके से मेरे को अन्नू से भी उम्मीद होती है। और वंदना है, वंदना को भी आप जानते हो, वंदना ने तो ऐसी कंडीशन में फ़ोन किया ना कि मुझे मतलब वो नहीं भी फ़ोन करती तभी भी चलता, बट कोई बात नहीं, thank you वंदना। आ, इस ऐसी हालत में भी फ़ोन करने के लिए कुछ वंदना के आसपास में कोई पड़ोस में मतलब उनके रिलेटिव्स में मिस हैपनिंग हो गई। उसके बावजूद भी वंदना का फ़ोन भी आया, मैसेज भी आया। तो <clears throat> खुशी है इतना मानने समझने के लिए। थैंक यू वंदना। और अन्नू अन्नू से तो मुझे बात करनी है, अन्नू ने मुझे फ़ोन क्यों नहीं किया? तो चलिए कोई बात नहीं, हो सकता है अन्नू की भी कोई प्रॉब्लम हो, ये भी बात हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन गिला शिकवा तो अपनों से ही किया जाता है तो अन्नू से फ़ोन करके पूछूँगी क्या बात है भाई, फ़ोन क्यों नहीं किया? और आप लोग मुझे बस इसी तरह सपोर्ट करते रहिए जैसे आप कर रहे हैं और बस आ, मेरे साथ बने रहिए और आ, बस आप लोगों के साथ ही अच्छा सा टाइम पास हो जाता है मेरा बहुत अच्छे से कटता है आपके साथ बातें बातें करती हूँ तो अच्छा लगता है दोस्तों। और देखते हैं कैसा बनता है आज। उन्नीस साल शादी को मेरे पूरे हो गए हैं। इस चीज़ की बहुत खुशी है बीसवां साल लग गया है। एक दूसरे को हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को लड़ते झगड़ते झेलते रहते हैं और आगे भी उम्मीद है बस ऐसे झेलते रहेंगे एक दूसरे को हम। तो ठीक है देखते हैं क्या रहता है शाम का बताती हूँ फिर आपको मिलते हैं फिर आगे।
दोस्तों ये मेरी इंगेजमेंट की रिंग है जो मैं आपको दिखा रही हूँ। <laughs> ये देखिए मैंने अभी तक डाली हुई है अपने हाथों में।
आते ही काम पे लगना।
हम्म।
<laughs> बता रही हूँ आते ही काम पे लग गए। ड्यूटी।
कौन है?
मैं हूँ बात कर रही हूँ तुमसे।
देखो जी ये तो लग गए आते ही अब काम में अब बाहर घूमने जाना हो पाएगा या नहीं कुछ कह नहीं सकते। देखते हैं क्या होता है बताती हूँ आपको।
अबे मेरी शक्ल देख ली है पूरा दिन काम करके कैसी शक्ल हो रही है।
कोई बात नहीं। काम कर कर आए हो जब तो कह रही हूँ काम कर कर आए हो। ठीक है हाफ़ डे कह के हाफ़ डे कह के पूरा दिन लगा कर आते हैं ना जो।
हम्म?
हाफ़ डे कह के पूरा दिन लगा कर आते हैं।
अब क्या करें? और कल मीटिंग है तो क्या करें?
अच्छा कल भी जाना पड़ेगा।
नहीं कल नहीं जाना। तभी तो आज खत्म करके आया हूँ काम।
वीडियो बना रही हूँ कि शक्ल सुधारने में लग रही हो।
तैयार हो गए थे मेरे हस्बैंड बाहर घूमने के लिए तो थोड़ा सा हम बाहर निकले घर से बाहर घूमने के लिए और घूम घाम के हम लोग फिर घर ही आए वापसी और वापसी आके हमने सामान वामान सब लेकर आए थे बाहर से और बाहर से आके हमने किया फिर एंजॉय अपना थोड़ा सा सेलिब्रेशन, कुछ खाया पिया हमने। देखिए जी, अब हम बाहर से घूमकर आ गए हैं और लग रही थी बहुत तेज़ ठंड तो हमने सबसे पहले बनाई कॉफ़ी, हमने कॉफ़ी पी कॉफ़ी पी के फिर थोड़ा सा मिला रिलैक्स ठंड से और <clears throat> फिर हमने जो सामान लाए थे वो हमने खाया पिया। तो हम ले आए थे, केक नहीं लाए, हम लाए थे पेस्ट्रीज़ और ये है, ये थी मैक्रोनी, मैं घर में बना के गई थी पहले से ही और समोसे ले आए थे। आते ही मैंने मैक्रोनी गर्म करी, समोसे साथ में रखे, ढोकला वगैरह। तो हमने किया थोड़ा सा सेलिब्रेशन।
पुराना लुक दिखा रही हूँ मैं, शिमला वाला, यही काली और ये पिंक कलर सही है। और साड़ी डाली नहीं है ठंड में, सूट डाला है।
बस बंद करें।
Happy anniversary.
मैंने इनको सुबह से ही Anniversary नहीं बोला था <laughs> तो कह रहे हैं पूरा दिन निकल गया और अब हैप्पी Anniversary हो रही है। तो खा लिया, पी लिया, एंजॉय कर लिया। अब हम देखते हैं क्या लेते हैं। तो <laughs> फुल एंजॉय करने के बाद हैप्पी Anniversary बोल रही हूँ तो हस्बैंड <laughs> बोल रहे हैं कि अब याद आ रही है Anniversary की बोलने की। तो चलिए कोई नहीं, ये रूठना मनाना कहना सुनना तो चलता ही रहता है, ऐसे इतने साल निकल गए। तो फ्रेंड्स मेरी शादी को हो गए उन्नीस साल कंप्लीट और ये बीसवां साल लग गया है। तो बस आप लोग, आप लोगों की दुआएँ हैं, मम्मी पापा की, मेरे इन लॉज़ की, सबकी दुआएँ हैं, आशीर्वाद है हमारे ऊपर। और बस ऐसे ही हम लोग खुश रहें एक दूसरे के साथ। यही दुआ कीजिए बस हमारे लिए। और मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ आपसे। तो आपको मेरी video पसंद आती है तो लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share.